आज से शुरू करेंगे Direct Indirect Speech के रूल्स को। तो सारे रूल्स अपने को देखना है, इंपॉर्टेंट exceptions है वो अपने को देखना है, और जो टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस होते हैं उनको चेंज करने के लिए क्या उसमें एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ता है या रिमूव करना पड़ता है, वो सारी इससे जुड़ी जो भी चीज़ें वो सारी कवर करेंगे। इसके बाद फिर इसी टॉपिक पर कुछ प्रैक्टिस सेट अपन करेंगे, तो 50 से 100 सवाल रखेंगे इसकी प्रैक्टिस के लिए। तो आ, बिल्कुल बेसिक से शुरू करते हैं कि ये स्पीच बेसिकली है क्या। स्पीच या फिर कई जब बुक्स में आपको narration लिखा हुआ मिलेगा। तो दो तरह के होंगे, एक तो direct speech होगा, दूसरा indirect speech होगा। कैसे पहचानते हैं, बहुत सिंपल है, डबल कोट से इसे इजीली पहचान सकते हैं कि स्पीच जो है, जो डायरेक्ट वाला स्पीच है वो होता क्या है, it is quoted in actual words used by the speaker. कि स्पीकर ने जो बोला, किसी ने आपसे कोई बात कही, आपने वो मुझे शब्दशः बता दिया, तो वो होगा direct speech. जैसे Ravi said I am late for the meeting, तो रवि सेड, उसके बाद जो इन्वर्टेड कॉमा में इतना वाला हिस्सा जो लिखा हुआ है ये बिल्कुल शब्दशः जो उसको बोला था वैसा का वैसे उसने सुना दिया, बिल्कुल तोते जैसा, तो वो हो गया अपना direct speech. हमेशा डबल कोट्स के अंदर, इन्वर्टेड कॉमास के अंदर ये होता है, तो इजीली पहचान सकते हैं। क्वेश्चन में खैर लिखा भी रहता है कि इसको direct speech में कन्वर्ट करो या indirect speech में कन्वर्ट करो, वो सब कुछ। नेक्स्ट जो इसी का सब टाइप हो जाएगा या नेक्स्ट टाइप होगा वो होगा indirect speech. तो speech is reported in a form of a narrative giving the substance of और मीनिंग। एज it is उसके शब्दों को अपने को नहीं सुना देना है, जैस उसने जो भी बोला उसकी बात का जो भी सार है वो अगर आप किसी को बता रहे हो तो वो हो जाएगा indirect speech. जैसे उसी बात को यहाँ पे लिखा है, Ravi said that he was late for the meeting. अब ये ही कौन, ये सब कुछ अपने को यहाँ पे देखना पड़ता है। यहाँ पे था आई, यहाँ पे हो गया ही, यहाँ पे I am late present चल रहा था, यहाँ पे he was past हो गया। तो ये सारे कन्वर्जन होते हैं जब भी हम स्पीच में चेंज करते हैं, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट से डायरेक्ट, वो सब कुछ। तो रूल्स अभी डिटेल में देखेंगे। अब इसी के कंपोनेंट की बात कर लेते हैं कि जो भी स्पीच लिखा होगा उसके क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं, क्योंकि जब हम रूल्स देखेंगे तो वहाँ पे लिखा रहेगा कि reported speech का वर्ब आपको चेंज करना है, टेंस आपको चेंज करना है, तो अपने को ये पता होना चाहिए कि होता कौन सा है वो चीज़। तो चार कंपोनेंट हैं, पहला reporting speech, दूसरा reported speech, तीसरा reporting verb और चौथा रिपोर्टेड वर्ब। अब सब कुछ रिपोर्ट रिपोर्ट हो रहा है तो कंफ्यूजन हो जाता है, तो इस वाले एग्जाम्पल से देख लेते हैं। ये जो अंदर लिखा हुआ हिस्सा है, जो डबल कोट्स के अंदर लिखा हुआ है, ये कौन सा होगा इन चारों में से? ये reported speech है, ये वाला जो हिस्सा जो है reported speech. अब इसमें I am happy, इसमें जो वर्ब है वो कौन सा होगा? रिपोर्टेड वर्ब होगा।
अंदर जो लिखा हुआ है स्पीच है, reported speech का जो वर्ब है वो reported verb होगा। तो ये हुआ पहला हिस्सा। अब नेक्स्ट है ये वाला हिस्सा, राजू सेड, इसे कहते हैं reporting speech, और इसमें जो वर्ब यूज होगा वो होगा reporting verb. तो reporting verb के हिसाब से हम reported verb को चेंज कर रहे होते हैं। सारे के सारे रूल्स इसी पर डिफाइंड होते हैं आगे चल के जब हम लोग देखेंगे। तो reported speech जो डबल कोट्स के अंदर लिखा हुआ है वो, और जो डबल कोट्स में लिखा है उसी स्पीच का जो वर्ब है वो हो जाएगा reported verb. और आगे वाला हिस्सा जो रहता है, आगे या फिर पीछे, इसे कहीं पर भी लगा सकते हैं, वो कहलाएगा reporting speech या फिर reporting verb. तो ये होगा बिल्कुल basics जो अपने स्पीच से रिलेटेड रहेंगे, किस तरह का वो दिखेगा, कौन कौन से उसके कंपोनेंट है, हमें उसमें क्या आइडेंटिफाई करना है। Next, reported speech can be used at the beginning and middle of the sentence, है ना। तो यहाँ पे मैंने कह दिया reported speech, तो अपने को ध्यान आना चाहिए कौन से कंपोनेंट की बात हो रही है। reported speech मतलब जो डबल कोट्स के अंदर लिखा है। It can be used at the beginning, शुरुआत में हो सकता है, आखिरी में हो सकता है, या फिर मिडिल ऑफ द सेंटेंस में हो सकता है। कैसा? पहला example, the principal said the school shall remain closed for a month. तो यहाँ पे जो reported speech है, मतलब ये डबल कोट्स वाला है, वो एंड में है। दूसरा एग्जाम्पल देखें, let's go for long drive, he said to his friends. अब यहाँ पे जो reported speech है वो सेंटेंस की शुरुआत में, एंड में भी हो सकता है, शुरुआत में भी हो सकता है। मिडिल में बहुत कम देखने को मिलता है, ज़्यादातर एंड या शुरुआत में देखने को मिला है। मिडिल में भी हो तो अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अपने को तो केवल convert करना है, अपने सामने सब ऑप्शंस रहेंगे, उसके हिसाब से देख के कर लेंगे, रूल्स भी वही लगाएंगे, सब कुछ वही रहेगा। ये बात हुई अभी बिल्कुल एग्जैक्ट basics की, कंपोनेंट क्या है, direct indirect क्या है। अब इसकी डिटेल में अपने को नहीं चलना है, अपना एग्जाम में बस इतना आता है कि आप स्पीच चेंज करके हमको बता दो, ऑप्शन भी अपने सामने रहता है। हमें एग्जाम में बस ये करना है कि करेक्ट आंसर को आइडेंटिफाई कर लेना है। यही हमारा सोल पर्पस है एसएससी के लिए पढ़ने का इस वाले टॉपिक को। कोई इंग्लिश में अपने को ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन करने पर नहीं बैठे है ना, तो बिल्कुल डिटेल में अपने को बहुत ज़्यादा चलना नहीं है कि reported speech ऐसा होगा तो वैसा कैसा दिखेगा, जैसा भी दिखेगा आंसर आपके सामने रहेगा ऑप्शंस के फॉर्मेट में। जस्ट आपको एक ही काम करना है, करेक्ट आंसर को आइडेंटिफाई करना। कैसे आइडेंटिफाई करना वो बस अपने को सीख लेना है और अपना काम हो गया। नेक्स्ट, जनरल रूल्स। अब इसके रूल्स पे चलते हैं कि जब स्पीच चेंज करने को आता है, अपने सवाल भी ऐसे ही रहेंगे, direct speech लिखा रहेगा उसको इनडायरेक्ट में चेंज करो, या इनडायरेक्ट दिया है उसको डायरेक्ट में चेंज करो, और चार ऑप्शंस रहते हैं। तो जनरल रूल्स हैं, इनको लगा के ईजिली हम इसे चेंज कर सकते हैं। और जो डायरेक्ट और indirect speech वाला टॉपिक है, जो narration वाला टॉपिक है, ये बहुत स्कोरिंग टॉपिक है। तो हंड्रेड परसेंट आप इसमें मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। इतना आसान है इसको अप्रोच करना है, जस्ट थोड़ा सा अपने को प्रेजेंस ऑफ माइंड रखना है और चीज़ें थोड़ा सा याद रखनी पड़ती है, ये इसमें चेंज होता है, ये इसमें चेंज होता है, और वो कीवर्ड्स, कौन सा कीवर्ड किसमें चेंज होता है, बस बहुत सारा काम अपना हो जाता है। एक तो पहला टेंस, दूसरा कीवर्ड, दो चीज़ों से ये टॉपिक हंड्रेड परसेंट सॉल्व होता है। अब रूल्स की बात कर लेते हैं।
तो पहले रूल की बात करें, the inverted comma used in direct speech are removed. Direct जो अपने डबल कोट्स हैं उनको हटाते हैं जब भी आप उसे indirect speech में चेंज कर रहे होते हैं। जैसे यहाँ पे है she says I am late, double quotes में लिखा था, मतलब यह है direct speech. इसे इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना है तो she says that she is late. तो अभी जस्ट पहला रूल था कि डबल कोट्स हटाते हैं जब भी हमें इनडायरेक्ट में चेंज करना पड़ता है, तो ये हो गया indirect speech. अब इसमें क्या क्या चेंज होता है इसे भी थोड़ा सा आगे देखेंगे कि आई शी में क्यों चेंज हो गया, एम अब यहाँ पे सेज आ रहा है इसलिए अंदर कुछ भी चेंज करना नहीं पड़ रहा, मतलब टेंस चेंज नहीं करना पड़ रहा। तो ये भी प्रेजेंट में था, ये भी प्रेजेंट में था। कब चेंज करेंगे कब नहीं करेंगे वो सब कुछ कौन डिसाइड करता है, reporting speech का वर्ब, मतलब reporting verb. यहाँ पे reporting verb है सेज, कौन सा टेंस है ये, प्रेजेंट टेंस है। तो जब भी यहाँ पे प्रेजेंट टेंस दिखेगा या फ्यूचर दिखेगा तब हमें अंदर वाला जो वर्ब है, reported speech का जो वर्ब है उसे चेंज नहीं करना होता। बाकी कंपोनेंट चेंज होते हैं, जैसे देखो आई चेंज हो रहा है शी में, तो वो एस ओ एन वाला रूल लगेगा, उसे भी डिस्कस करते हैं इस हिसाब से। तो बस बहुत बिल्कुल बेसिक सा जनरल, डबल कोट्स हटाना है और फिर अपने शब्दों में उसे लिखना है यहाँ पे जब उसे इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हैं तो। Next rule number two, when the reporting verb, reporting verb की बात हो रही है, इसलिए मैंने ऊपर आपको पहले दिखा दिए थे कंपोनेंट्स क्या होते हैं, ताकि अब जितना भी लिखा रहेगा उसमें ये रहेगा reporting speech, reporting verb, ये सब कुछ। तो अपने को अब विजुअलाइज होना चाहिए कि कौन सा reporting verb, कौन सा reported speech, that's it. When the reporting verb is in the present tense और फ्यूचर टेंस और और reported speech is is a universal truth, there is no change in the tense of reported speech. अंदर जो reported speech लिखा है उसका टेंस कब नहीं चेंज करना है, ये इन्होंने बताया है कि पहला तो अगर प्रेजेंट टेंस में है reporting speech, रिपोर्टिंग कौन सा, ये वाला, अगर ये प्रेजेंट टेंस में है तो अंदर जो reported speech है उसका फिर अपने को वर्ब चेंज नहीं करना होता। अब प्रेजेंट टेंस में हो या फ्यूचर टेंस में हो या फिर जो भी बात कही हो एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो चाहे यूनिवर्सल ट्रूथ हो, हैबिट हो, फैक्ट हो या प्रोवर्ब हो, कहावत हो, तो उसके टेंस को हमें चेंज नहीं करना होता है। एग्जाम्पल्स देखते हैं इसी इसी का। इस वाले को देखें, he says Ruchi goes early. तो he says reporting speech को देखते हैं, उसका वर्ब देखते हैं, तो वो है यहाँ पे प्रेजेंट, प्रेजेंट टेंस है, मतलब मुझे अंदर जो reported speech है उसका टेंस चेंज नहीं करना है। इसे जब कन्वर्ट करेंगे इनडायरेक्ट में तो वो ऐसा दिखेगा, he says that Ruchi goes early. तो गोज यहां पर भी गोज, टेंस एग्जैक्टली सेम था। दूसरा एग्जाम्पल देखें, Kumar will say Prakash is always angry ना, तो यहाँ पे reporting speech का जो वर्ब है वो किस टेंस में है? फ्यूचर टेंस में। तो फ्यूचर टेंस में है मतलब जो reported speech है उसका वर्ब हमें चेंज नहीं करना है। तो इसको जब कन्वर्ट करेंगे इनडायरेक्ट में तो वो कैसा दिखेगा? Kumar will say that Prakash is always angry. तो यहाँ पे भी is always angry, यहाँ पर भी इज, दोनों सेम टेंस में है। इसी तरह से कोई कहावत लिखी हो ना, sun rises in the east, तो वो एक फैक्ट है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। ऐसी कोई भी चीज़ होगी तब भी हम चेंज नहीं करेंगे, भले ही यहाँ पर reporting verb जो है वो पास्ट टेंस का ही क्यों ना हो। Next rule number three, when the reporting verb ना, जब reporting verb is in the past tense, ऊपर देखा था अगर वो फ्यूचर टेंस में हो, अगर वो प्रेजेंट टेंस में हो तो अंदर चेंज हमें नहीं करना होता, लेकिन अगर reporting verb पास्ट टेंस में हो तब हमें कुछ बदलाव करने पड़ते हैं। किसमें बदलाव करते हैं? तो reporting verb को देख के हम चेंज करते हैं reported speech के वर्ब को। अगर, अगर अब ये जो भी लिखा हुआ है प्रेजेंट सिंपल, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, ये सारी चीज़ें क्या है? रिपोर्टेड वर्ब के लिए है, जो अंदर डबल कोट्स के अंदर होता है उसको चेंज करना है। अगर अंदर वाला सेंटेंस सिंपल प्रेजेंट में है तो वो चला जाएगा पास्ट सिंपल में, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है तो पास्ट कंटिन्यूअस में। तो बेसिकली एक स्टेप आप टाइमलाइन में पीछे जा रहे हो, प्रेजेंट से आप चले जा रहे हो पास्ट में। ये कब हो रहा है? जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जा रहे हैं। तो अगर स्पीच डायरेक्ट में इनडायरेक्ट है और डायरेक्ट हमें करना है तो इसका रिवर्स फॉलो करेंगे। अगर indirect speech लिखा है पास्ट सिंपल है तो उसका जो direct speech बनेगा वो प्रेजेंट सिंपल में होगा। हाँ, ये फ्लो अपने को ध्यान रखना। तो जो भी रूल्स हैं वो ये मान के चल रहे हैं कि आप डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कर रहे हो। इसका जब रिवर्स करोगे तो इन रूल्स को भी आपको रिवर्स कर देना है। अगर बात करें प्रेजेंट सिंपल है तो पास्ट सिंपल, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है तो प्रेजेंट का कोई भी टेंस है वो चेंज हो जाएगा किसमें? उसी पास्ट के टेंस में। पास्ट परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट है तो पास्ट परफेक्ट, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है तो पास्ट कंटिन्यूअस, इस तरह से। तो बेसिकली प्रेजेंट टेंस था उसको उठा के आपने पास्ट बना दिया जब आपने डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज किया तब। उसी तरह से अगर ऑलरेडी वो पास्ट में हो तब क्या करेंगे? जो रिपोर्टेड वर्ब है वो अगर पास्ट में है तो पास्ट सिंपल पास्ट परफेक्ट में हो जाएगा। पास्ट सिंपल से आप चले गए और एक स्टेप पीछे पास्ट परफेक्ट, पास्ट कंटिन्यूअस है तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस। अब पास्ट परफेक्ट तो सबसे पीछे है, उसके पहले तो टाइम, उसके पीछे की टाइमलाइन तो कुछ है नहीं, तो नो चेंज। उसी तरह से पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में भी नो चेंज। तो वो बेसिकली नो चेंज का मतलब कि पास्ट परफेक्ट में ही लिखा रहेगा वो indirect speech भी। तो इसको कहते हैं टाइम में पीछे जाना। प्रेजेंट से आप चले गए पास्ट में, अगर पास्ट में है तो आप और चले गए पीछे पास्ट परफेक्ट में। ये कब कर रहे हैं? अगेन मैं रिपीट कर रहा हूँ, जब आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बना रहे हो तो। अगर इनडायरेक्ट से डायरेक्ट बना रहे हो तो उल्टा सोचेंगे फिर कि अच्छा पास्ट परफेक्ट में तो इसको मैं पास्ट सिंपल में बनाऊंगा, अगर पास्ट सिंपल में है तो उसको बना दूंगा मैं प्रेजेंट सिंपल में, इस तरह से। तो ये तो बात हो गई टेंस की, क्या किसमें चेंज होगा। अब कुछ जो मॉडल वर्ब्स हैं उनका क्या करेंगे, तो will change हो जाएगा वुड में, शैल हो जाएगा शुड में। अगेन कब ये सब कुछ हो रहा है, जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जा रहे हैं तब।
इस डायरेक्शन में हम लोग सोच रहे हैं। अगर उल्टा होगा, इनडायरेक्ट में दिया है तो वुड चेंज हो जाएगा फिर विल में। तो will would में, शैल शुड में, मे माइट में, कैन कुड में, ये कुछ जो हो गए अपने कह सकते हैं कि कीवर्ड हो गए। इनसे हम लोग देख के कई कई सारे ऑप्शंस को एलिमिनेट कर लेते हैं। तो जब भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट के क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं तो पहली चीज़ क्या करते हैं, या तो वर्ब देख ली कि उसमें क्या चेंज हो रहा है, या कोई ना कोई कीवर्ड ढूंढ लिया, उसके हिसाब से एटलीस्ट दो ऑप्शंस हमेशा ऐसे मिल ही जाएंगे, हंड्रेड परसेंट होता है कि वो एलिमिनेट हो जाते हैं। तो प्रोसेस अपनी फास्ट हो जाती है। अब दो ऑप्शंस में से करेक्ट अपने को बस आइडेंटिफाई करना पड़ता है। तो ये प्रोसेस है, या कह सकते हैं कि स्टेप्स कह सकते हैं टाइम बचाने की अपने एग्जाम में सॉल्व करने के लिए। हैव टू, हैड टू में हैड टू चेंज होगा हैड हैड टू में, शुड में कोई चेंज नहीं होगा, मस्ट में भी कोई चेंज नहीं होगा। तो ये कुछ कीवर्ड्स होंगे, नोट्स बनाते चलना, लिखते चलना अगर पहले से नहीं लिखे थे तो। ये सारे चेंजेस होंगे जब reporting verb पास्ट में है तो रिपोर्टेड वर्ब में कि टेंस में क्या क्या चेंज होगा। ये बात हुई अपनी यहां तक। अब रूल नंबर फोर की बात कर लेते हैं। तो कुछ स्पेशल वर्ड्स हैं जैसे कि need to, use to, would rather, would better, had rather, dare not, ought not. ये सब क्या होते हैं, चेंज नहीं होते हैं जब आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करते हो तो। जैसे एग्जांपल से देख लेते हैं इसको। He said I used to go to school by bus. तो यूज टू ये हुआ आपका direct speech, इसको जब चेंज करेंगे इनडायरेक्ट में, he said that he used to go to school by bus. तो ये चीज यहाँ पे रिटेन हो जाती है, used to, need not, dare not, ought not, इनको हम इसमें कोई चेंज नहीं कर रहे होते हैं। कुछ स्पेशल वर्ड होगा, इस तरह से हम लोग समझ सकते हैं, कुछ ग्रुप ऑफ वर्ड्स है जिसे हमें चेंज नहीं करना है। Next rule number five, change in time and place. ये बढ़िया चीज़ है, इनफैक्ट बहुत अच्छी चीज़ है, ऑप्शंस एलिमिनेट करने में तगड़ा हमें ये बेनिफिट देती है। तो टाइम और प्लेस में कौन से कीवर्ड्स चेंज होते हैं, इनको कीवर्ड अपन कह सकते हैं सॉल्व करने के पर्पज से कि विल इसमें चेंज हो रहा है, कैन इसमें चेंज हो रहा है, मे इसमें चेंज हो रहा है, now, ago, today, this day, tomorrow, yesterday, बहुत बढ़िया कीवर्ड्स हैं। अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आ रहा है जिनमें ये लिखे हुए हैं तो खुश हो जाते हैं कि दो ऑप्शन तो गए, अब दो में से अपने को आइडेंटिफाई करना है। तो ये किसमें चेंज होते हैं, ये अपना लिखा हुआ है। नाउ चेंज हो जाएगा देन में। ये कब हो रहा है, अगेन जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जा रहे हैं तब। अगर इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में जाएंगे तो देन लिखा होगा, उसको नाउ में कन्वर्ट करेंगे, है ना। अगो चेंज होगा before, today, that day, tomorrow, the next day, next month, the following month, the day after tomorrow, in two days time. ये बिल्कुल बढ़िया वाले कीवर्ड होते हैं जिनको देख के अपन ऑप्शंस को पिक कर सकते हैं। दूसरा, हेयर चेंज हो जाता है देयर में, दस चेंज हो जाता है सो में, this, that, these, those, again ये कुछ और अपने वर्ड्स हो गए। देंस वगैरह तो बहुत रेयर देखने को मिलता है, बिल्कुल शायद हज़ार सवाल देखोगे तो उसमें शायद एक आदमी कहीं दिख जाए, तो उसकी इतनी चिंता करने की जरूरत नहीं है। हेयर, दस, दीज और दिस और दीज, ये जम के दिखते हैं। तो ये कुछ हो गए अपने स्पेशल वर्ड्स टाइम और प्लेस के हिसाब से। टाइम में ये देखे थे, प्लेस के हिसाब से ये देखे थे, ये किस में चेंज होंगे।
तो अगेन डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में हम जा रहे हैं ना, ये डायरेक्शन बहुत ध्यान रखना है, ऐसा ना हो कि इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में जाएं और हम लोग यही चीज़ एज एज it is कर दें। चल रहे हैं हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में। अगर उल्टा जाएंगे इनडायरेक्ट से डायरेक्ट में चेंज करना है तो रिवर्स फॉलो करेंगे कि दोज में लिखा होगा उसको हम दीज बना देंगे, बस ये थोड़ा सा पढ़ते समय ध्यान रखना। तो ये बात हुई थी change in time and place में। तो ये जो भी टाइम एंड प्लेस हुआ ये हो गया कीवर्ड यहाँ पे, मॉडल्स यहाँ पर देखे थे will, shall, may, could, ये हो गए इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स। कौन किस में चेंज होता है बिल्कुल फिक्स है, इसलिए ये हो जाते हैं कीवर्ड कि ये तो इसी में जाएगा, कहाँ का ऑप्शन में दिख रहा है देख लो, जहां पे नहीं है उसको एलिमिनेट कर दो। नेक्स्ट रूल नंबर सिक्स, अब जो pronoun चेंज करते हैं, ऊपर देखा था आई चेंज हो रहा था शी में, वो किस हिसाब से चेंज हो जाते होते हैं, तो उसके लिए है रूल नंबर सिक्स। तो change in pronoun in reported speech. तो reported speech के वर्ब में जो चेंज होता है वो हमने पहले देखा, अब उसी reported speech के जो pronoun में चेंजेस आते हैं वो हम लोग अब देखेंगे। तो रूल चलता है S O N, son, first second third. ये इसका क्या मतलब है? First person, second person, third person. तो जो फर्स्ट पर्सन, अब ये first person, second person, third person किसका? reported speech का। reported speech में जो first person, second person, third person है वो किसके हिसाब से pronoun चेंज होंगे? तो वो होता है एस ओ एन के हिसाब से। फर्स्ट पर्सन चेंज होगा एस, एस डिनोट करता है किसको? सब्जेक्ट को, ये होगा सब्जेक्ट। सेकंड पर्सन अगर reported speech में है तो वो चेंज होगा किसके हिसाब से? ऑब्जेक्ट। और अगर थर्ड पर्सन है तो वो एन का मतलब नो चेंज। बस ये हो गया एस ओ एन। तो reported speech जो डबल कोट्स के अंदर लिखा है उसको देखते हैं। उस reported speech में अगर फर्स्ट पर्सन है तो वो सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा, सेकंड पर्सन है तो वो ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा, थर्ड पर्सन है तो वो फिर वो उसमें कोई चेंज आएगा नहीं, है ना। First person, second person, third person क्या है, नाउन के क्लासेस में हम लोग अच्छे से देख चुके हैं। इसके एग्जाम्पल्स यहाँ पे देख लेते हैं। इस वाले हिस्से को मिटा देता हूँ नीचे। He says I study hard, तो he says I study hard ये direct speech में लिखा हुआ है। अब हम लोग हमेशा क्या देखते हैं, change of pronoun in reported speech. Reported speech कौन सा है? ये वाला हिस्सा। इस वाले हिस्से में pronoun कहां पर है? ये वाला आई। अब आई क्या है? फर्स्ट पर्सन है, सेकंड पर्सन है, थर्ड पर्सन है? फर्स्ट पर्सन है, तो फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा। तो इसे जब हम लोग कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा? He says that he studies hard ना, he says, ही के हिसाब से कौन कह रहा था, जो कह रहा था वही हमारा सब्जेक्ट होगा। तो आई चेंज हो गया सब्जेक्ट के हिसाब से, तो यहां पे हमने उसे लिखा he. He says that he studies hard. दूसरा एग्जांपल देखें, he says to me you study hard. अब यहां पे डबल कोट्स के अंदर लिखा है यू, यू को देखना पड़ेगा, फर्स्ट पर्सन नहीं है, ये होगा second person. Second person change होगा किसके हिसाब से? ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो यहां पे he says to me, object कौन है यहाँ पे? मी।
तो you change होगा मी के हिसाब से। इसको कन्वर्ट करेंगे, ये बनेगा he tells me that I study hard. I के लिए यहाँ पे हमको यूज करना है ऑब्जेक्ट के हिसाब से, तो यहाँ पे लिखेंगे I. He tells me that I study hard. तो दो चीजें देखनी पड़ती है, एक तो वर्ब चेंज करना है कि नहीं हमें reported speech का, दूसरा reported speech के जो pronoun है वो किसके हिसाब से चेंज होंगे। तो ये दोनों चीजें देखी। जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो बहुत सारे एग्जांपल्स लेंगे, वहां पे क्लियर हो जाएगा कौन किसमें कैसे कैसे चेंज होता है। पर ये रूल अपने को बेसिक यहाँ पे पता होना चाहिए। S O N first person subject के हिसाब से चेंज होगा, सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होगा, थर्ड पर्सन में कोई चेंज नहीं आता। एक और एग्जाम्पल यहाँ पे, he says to me she studies hard ना। अब she first person है, सेकंड पर्सन है या थर्ड पर्सन है? थर्ड पर्सन है, तो थर्ड पर्सन में कोई चेंज नहीं होता, इसलिए यहाँ पे इनसे कन्वर्ट करेंगे तो she tells me that she studies hard, इसमें नो चेंज। ये हो गया अपना एस ओ एन वाला रूल। एस ओ एन वाला रूल यूज करते हैं pronoun को चेंज करने के लिए। Next rule number seven, change in report, change in reporting verb. ऊपर हमने देखा था रिपोर्टेड, रिपोर्टेड वर्ब में चेंज हो रहा था। अब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि reporting verb में क्या क्या चेंज होता है। डबल कोट्स हट गया, वहां पे दैट जुड़ जाता है। फिर अगर से है वो किस में चेंज होगा, सैड है वो किस में चेंज होगा, reporting verb में क्या क्या चेंज आते हैं अब वो अपने को देखना है ना। तो रिपोर्टेड रिपोर्टिंग बहुत एक जैसे लगते हैं, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखना पड़ता है समय। reporting verb मतलब जो डबल कोट्स के बाहर लिखा हुआ है। तो अगर से है तो वो से ही रहेगा, सेज है तो वो सेज रहेगा, से टू है तो वो टेल में चेंज होगा और सेज टू है तो वो टेल्स में चेंज होता है। ये कुछ बेसिक चीज़ें जो अपने को थोड़ा सा याद रखनी पड़ेगी। तो अभी आप बात कर रहे हैं, अभी तक जो भी देखा था वो था reported speech के लिए, अब होगा reporting speech के लिए। तो reporting speech के अंदर जो reporting verb है ना, he says, she says, she tells, ये सब कुछ, तो से से के हिसाब से से टू टेल और सेज टू चेंज हो जाता है टेल्स में। और देखें reporting verb अगर पास्ट टेंस में हो ना, यहाँ पे था अपना प्रेजेंट टेंस में, अगर वो पास्ट टेंस में होगा तो सेड लिखा होगा, जैसे ऊपर था he said that something something ऐसा कुछ भी। सेड है तो वो सेड ही रहेगा, सेड टू है तो वो हो जाएगा told, he told me that, फिर सो एंड सो। अब सेड सेड में रहेगा और डबल कोट हट के वहां पे जुड़ जाता है that, he said that, और फिर उसने जो भी कहा था उसे कन्वर्ट uh, करके हम लोग वहां पे लिख देते हैं। ये बात हुई reporting verb में क्या चेंज होगा। Rule number eight, for more than one reported speech use and या फिर फर्दर एडेड। जो डबल कोट्स के अंदर कई बार क्या होता है कि दो सेंटेंसेस लिखे होते हैं, कुछ कहा फुल स्टॉप, फिर दूसरा कुछ कहा। तो अब इस चीज को जब मैं या कोई भी अपनी भाषा में कन्वर्ट करेगा तो वो जो फुल स्टॉप हटाना है हमें, तो फुल स्टॉप हटाना है तो उसकी जगह क्या लिखेंगे, एंड, क्योंकि जोड़ के बताना पड़ेगा ना उसे, और या फिर फर्दर एडेड कि उसने ये कहा और उसने उसमें जोड़ा कि ये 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 चीज़ें और हैं उसमें, ऐसा। तो उसके लिए ये कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हम लोग इसमें अब ऐड कर रहे हैं। कब ऐड कर रहे हैं? For more than one reported speech. ऊपर के जो, जो एग्जाम्पल्स देखे थे सब में केवल एक एक reported speech था, कोई बात कही फुल स्टॉप, बात खत्म हो गई थी। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, एग्जाम्पल देखें। Ira said to me I am feeling feverish, full stop, I am not, I may not be able to go to the market with you tomorrow. तो पहली बात यहाँ तक फेवरिश तक खत्म हो गई। दूसरी बात उसने ये कही, पूरा का पूरा आपका डबल कोट्स के अंदर आ रहा है। इसको जब अपने को चेंज करेंगे या इसको जब चेंज करेंगे indirect speech में, तो Ira inform me that she was feeling feverish, full stop, she further added. अब ये I may not be able to go, इसको किस तरह से लिखा, she further added that she might not be able to go to the market with me next day. बाकी सारी चीजें सेम रहेंगी। टुमारो था तो देखो नेक्स्ट डे में चेंज हो गया, आया था तो वो यहाँ पे शी में चेंज हो गया, यहाँ पे आया था तो ये चेंज होगा शी में। एस ओ एन वाले रूल के हिसाब से यहाँ पे हम pronoun भी चेंज कर रहे हैं, reported speech का वर्ब भी चेंज कर रहे हैं। रूल सारे के सारे लगेंगे, जस्ट ये अपना रूल इस हिसाब से है कि अगर एक से ज़्यादा reported speech है तो वहाँ पे जब भी हम ऑप्शंस में देखेंगे तो बातें जो है वो एंड से जुड़ी हुई दिखेंगी या फिर फर्दर एडेड, इस तरह से हमें एक्स्ट्रा वर्ड्स वहाँ पे लिखे हुए दिखेंगे। तो उस हिसाब से अपने को एलिमिनेट नहीं कर देना है कि अरे फर्दर एडेड तो कहीं लिखा ही नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। एक्चुअली वैसे ही होगा, वो उसी तरह से वो स्ट्रक्चर बनेगा। Next rule number 9, modals are change according to the meaning of sentence. तो कुछ मॉडल्स ऊपर देखे थे, will, shall, could, may, वो सारे के सारे किस तरह से चेंज होते हैं। और थोड़ा सा यहाँ पे देखते हैं कि मीनिंग ऑफ द सेंटेंस के हिसाब से भी उनमें कुछ कुछ अल्टरेशन कभी कभी दिख सकता है। तो will, shall is change into would, should, but ना, but if the statement is suggestive, will, shall is change into should. Suggestion अगर किसी को दे रहे हैं तो वहां पे हमें केवल शुड यूज करना पड़ता है। इन जनरल विल वुड में और शैल शुड में चेंज होता है। इसको एग्जांपल से समझ लो। She said to me what shall I do after lockdown. तो what shall I do after lockdown, shall दिख रहा है यहाँ पे, सेड आ रहा है, पास्ट है, मतलब अंदर के जो reported speech का जो वर्ब है उसे हमें चेंज करना पड़ता है। तो कन्वर्ट किस तरह से हुआ, she she asked me, question mark हटा, यहाँ पे आस्क्ड जुड़ गया, me what she should do after lockdown. तो यहाँ पे शैल चेंज हुआ किसमें, शुड में। क्यों यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे एक सजेशन जैसा लेना चाह रही है वो, इस वजह से shall do after lockdown. I change हो रहा है शी में, बाकी सारी चीजें उसी तरह से चेंज होगी। प्लस क्वेश्चन मार्क वाले सेंटेंसेस में अपने को इन्वर्जन का बहुत ध्यान रखना पड़ता है।
तो यहाँ पे what shall I do, shall आया फिर आया है, मतलब हेल्पिंग वर्ब फिर सब्जेक्ट आ रहा है, तो इन्वर्जन फॉलो हो रहा है, जो भी क्वेश्चन मार्क वाले वाले होते हैं उसमें होता है। अब यहाँ पे ये सवाल क्वेश्चन मार्क वाला सेंटेंस नहीं है, अपने शब्दों में आपने उसकी बात को बयां किया, तो व्हाट शी शुड डू, तो सब्जेक्ट पहले आया, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे बाद में हो गया। ये बहुत बढ़िया चीज़ होती है, ऑप्शंस में दोनों मिल जाएंगे आपको। तो वहाँ पे कन्वर्ट तो आपने बाकी सब कुछ कर लिया, कई बार इन्वर्जन चेक करने में हमसे मिस्टेक हो जाती है, तो वो भी अपने को ध्यान रखना है। क्वेश्चन मार्क वाला सेंटेंस है तो वहाँ पे इन्वर्टेड फॉर्म यूज होता है, नॉर्मल सेंटेंस है तो वहाँ पे इन्वर्जन फॉलो नहीं होना चाहिए, मतलब रेगुलर अपना रूट रहेगा, पहले वर्ब फिर हेल्पिंग वर्ब और बाकी सारी चीजें। Next, he said to me need I send a letter, क्या मुझे लेटर भेजने की जरूरत है। इसको कन्वर्ट करेंगे किस तरह से, he asked me, question mark था इसलिए यहाँ पे इस तरह के सेंटेंसेस में आपको आस्क्ड, उसने मुझसे पूछा ऐसा, if he had to send a letter, कि क्या उसे लेटर भेजने की जरूरत है। तो नीड आई, नीड यहाँ पे चेंज हो गया किसमें, if he had to. If क्यों, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन मार्क था कि क्या उसे लेटर भेजने की जरूरत है। तो कई बार इसमें जब भी हम इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हमें जुड़ी हुई वहाँ पे दिखेंगी। अपने को सेंस के हिसाब से चलना है कि अच्छा need I send a letter, क्या मुझे लेटर भेजने की जरूरत है, इसको मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ if he had to change a letter, कि क्या उसे लेटर भेजने की जरूरत थी। तो टेंस चेंज होगा यहाँ पे क्योंकि सैड है, reporting speech में अगर पास्ट टेंस है तो रिपोर्टेड वर्ब में अंदर चेंजेस आएंगे। Next, could is change in case of permission. अगर परमिशन वाली बात हो रही हो, जैसे he, he said when I was a kid I could not go out alone, यहाँ पे दिख रहा है अपने को कुड कि I could not go out alone. इसको कन्वर्ट करेंगे इनडायरेक्ट में, he said that when he was a kid he was not allowed to go out alone. तो कुड तो यहाँ पे गायब ही हो गया, कुड की जगह हमने यहाँ पे क्या ले लिया, he was not allowed to go out. तो सेंटेंस का मीनिंग अपना एज इट इज यहाँ पे कन्वे होना चाहिए, क्योंकि कुड को और किसी में चेंज तो करेंगे नहीं, कैन कुड में चेंज होता है जब इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं। तो इफ, uh, अगर इसको यहाँ पे कहीं पर भी कुड डालने की कोशिश करें तो सेंस यहाँ पे पूरा गड़बड़ा जाएगा सेंटेंस का ना। I could not go out मतलब मैं नहीं जा सकता था, यहाँ पर भी हमें यही बताना है कि उसे अलाउड नहीं था जाना। तो indirect speech में हम अपनी भाषा में कही गई बात को बता रहे होते हैं, इसलिए कई बार कुछ एक्स्ट्रा वर्ड्स यहाँ पे जुड़े हुए दिखेंगे ही दिखेंगे। Next, teacher said Tanvi you must be silent. तो teacher said Tanvi you must be silent, तो यहाँ पे टोन कैसा दिख रहा है अपने को, टीचर क्या बोल रही है ना, उससे रिक्वेस्ट नहीं कर रही है, वो बोल रही है कि तन्वी तुम चुपचाप बैठो। तो एक काइंड ऑफ यहाँ पे ऑर्डर अपने को सेंस दिख रहा है कि ऑर्डर दे रही है टीचर तन्वी को। इस तरह में teacher ordered Tanvi to be silent, teacher ने तन्वी को ऑर्डर दिया साइलेंट रहने के लिए।
ठीक है, तो क्वेश्चन मार्क था तो वहाँ पे आस्क्ड दिखा, यहाँ पे सेंस आ रहा है कि कुछ ऑर्डर दिया जा रहा है इसलिए यहाँ पे टीचर ऑर्डर्ड दिख रहा है। ये छोटे छोटे चेंजेस अपने को देखते देखने को यहाँ पे मिलेंगे। तो ऑब्वियसली बात है, इंग्लिश है, लैंग्वेज है, तो यहाँ पे जो भी बात कही गई है, लिखी गई है, सेंस सर्वोपरि होता है, उसी के हिसाब से सारी चीज़ें हमारी चल रही होती हैं। तो पढ़ के समझना, जो भी बात लिखी हुई है उसको समझना, यही कॉम्प्रहेंशन होता है। एसएससी भी अपने नोटिफिकेशन में इंग्लिश कॉम्प्रहेंशन लिख के देता है, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रहेंशन। तो वो रीज़न है कि जो भी चीज़ लिखा हुआ है बस अपने को उसको पढ़ के सही सही सेंस अपने को मिलना चाहिए। यही स्किल है जो कि वो आपकी टेस्ट कर रहे हैं और कोई आपकी इंग्लिश नहीं वो टेस्ट कर रहे हैं। Next, today, tomorrow, tonight do not change. अब ये देखो टुडे आ गया, टुमारो हो गया, टुनाइट आ गया, ये हमने ऊपर कीवर्ड्स में भी देखा था कि चेंज हो रहे थे। अब ये कब चेंज नहीं होते हैं, बहुत स्पेसिफिक सर्कमस्टेंस है जहां पे ये चेंज नहीं होंगे। When the speech is reported the same day, जब उसी दिन वो बात कही गई हो कि आपसे किसी ने सुबह कुछ कहा था, शाम को आप मुझे बता रहे हो, तो वहां पे टुडे टुडे ही रहेगा, टुमारो भी टुमारो रहेगा, टुनाइट भी टुनाइट रहेगा, क्योंकि डे चेंज नहीं हुआ इस वजह से। आ, किस तरह से दिखेगा यहाँ पे, ईशा सेड टुडे, तो कैसे पता चलेगा कि आज की बात ही आज कही जा रही है? तो जो भी एग्जाम्पल सेंटेंस रहेगा वहाँ पे स्पेसिफिकली लिखा हुआ दिख जाएगा कि ईशा ने मुझ मुझसे आज कहा था, फिर जो भी कहा था वो यहाँ पे लिखा हुआ है। आज की बात ही आज बताई जा रही है, इसलिए टुडे, टुमारो, टुनाइट चेंज नहीं होगा, अदरवाइज डेफिनेटली चेंज होगा। तो Isha said today I am leaving Kanpur tonight. अब इसे इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो ईशा सेड टुडे, ईशा ने आज कहा that she was leaving Kanpur tonight. Tonight यहाँ पे चेंज नहीं हुआ। In general tonight definitely change होगा, अगर यहाँ पे टुडे ना लिखा होता तो। अगर आज की बात आज नहीं कही गई है तो यहाँ पे चेंज होगा, लेकिन अगर आज की बात आज ही बताई जा रही है तो टुनाइट या फिर टुमारो या फिर जो भी अपने टाइम वाले सेंस थे उसमें चेंज नहीं आएगा, है ना। बहुत एक, एक बहुत स्पेसिफिक यूज केस है, रेयरली कोई सवाल इस पे देखने को अपने को मिलेगा, पर अगर आ जाए तो थोड़ा सा अपना माथा ठनकना चाहिए हमेशा आगे वाले हिस्से को देख के। नेक्स्ट, एक्सेप्शंस। एक्सेप्शन वाला पार्ट अब करेंगे कल वाली क्लास में।